भारत मना रहा है नौवा अंतराश्ट्री योग दिवस। प्रफियों ने अपनी अपनी राजधानी में और अलग अलग जगय योगासन किये हैं हजारों की तदाद में लोगों के साथ में सूरत में एक लाख लोगों ने योग करके रिकॉर्ड बनाया उधर भारती सेना के अस्तर और जवानों ने कश्मीर से लेकर के कन्या कुमारी तक योग करके ये बताया कि योग के जरीए कैसे एक सूत्र में पूरे भारत को पिरोया जा सकता है आर्मी नेवी एर फोर्स खास्तों से पैरा मिलिटरी के जवान इसके अलावा बीस एफ और सी आर पिएफ ने भी अंतराश्रिय योग दिवास के दिन योग करने का एक अल में मसकट शिलंका में कॉलंबो थाइलेंड में फुकेट और संयुक्त अरब अमीरात यानी यूए में दुबई में पोटकॉल में शिप्स पर योगा किया गया है और इनमें किल्टन चन्नई शिवालिक सुनेना त्रिशूल सुमित्रा और रम्बो पुत्रा शिप्स शामि हैं अलगी आज शाम साले पांच बजे प्रधार मंत्री नरेंद्र मुदी यूएस में यूएन हेटपोर्टर में योगा करेंगे और यह अपने आप में बहुत बड़ा इवेंट कहा जा रहा है फिशल नौ साल में भारत नहीं है जाना योगा के जरीए कैसे फिट रखा ज जा सकता और यह फिटनेस सिर्फ और सिर्फ एक्स्टरनल फिजिकल फिटनेस नहीं है बलकि कहते हैं अपना मन अपना चित शांत करने के लिए योग बहुत जादा जरूरी आपको याद होगा कोविड काल में डॉक्टर सक ने भी यह कहा था कि इम्यूनुटी अगर आपको मजबूत कर सकते हैं यह डॉक्टर से खुद भी बताया और इसकी रिसर्च भी है प्राणायाम का मतलब यह हो गया कि जहां पर आप सांस की एक ऐसी एक्सरसाइस करते हैं कि आपके फेपने में कितनी सांस जानी चाहिए और आपके शरीर से कितनी कितनी सांस बाहर आनी चाह और पूरी दुनिया में अंतराश्रिया योग दिवास के दिन एक संदेश भारत की तरफ से देने की कोशिश की जाती है योग के जरी आप निरोग रह सकते हैं योगा के जरी आप अपना आत्मसायम बढ़ा सकते हैं योगा के जरी आप फिजिकल फिटनेस अपनी ठीक रख सक करते हैं अपने शरीर के अंदर नमस्ते अ हुआ अपना आत्मसायम लेतान में अपना सकते हैं